आधिक मास जेश्ट सुक्लपक्ष शनिवार चतुर्थी तिथी दिन में सवा नौ बजे तक लगी रहेगी तत पस्चाद पंचमी तिथी प्रारंब हो जाएगी फुनरवसु नक्षत्र आज दिन भर लगा रहेगा जिसके नक्षत्र स्वामीब दिहस्पति देव हैं आज के जन्मेजातक सुंदर, सुसील, लोगप्रिय, धनी और सांत विचारधारा के होते हैं ये तिब्र बुद्धी वाले, अच्छी अस्मरण सक्ती वाले तथा दूर ब्रिष्टिकोन रखने वाले होते हैं भौते के च्छाव से परिपूर, सटीग पुर्वानुमान लगाने वाले व्यवहारिक और खुश मिजाज होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, ब्रिहस्पती और चंद्रमा की इस्थितिय अनुकूल रही, तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज दिन भर मिथुन राशी में चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी बुद्ध देव हैं तक पुश्चाद साम साथ बजे करक राशी में प्रवेस कर जाएंगे, जो कि चंद्रमा की अपनी राशी है साथी साथ चंद्रमा और राहू एक साथ हो जाएंगे, जिसका प्रभाव मानाव जाती पर उनके स्वयम के कारकों की अमस्रार कौणने लगेगा मेश राशी वाले जातकों के लिए कार छेत में रचनात्मक प्रयासों को सफल बनाने की मानसिक्ता बनी रहेगी दिढ़ इच्छा सकती और प्रवल आप विश्वार सफकारी और जिनाओं को सफल बनाएंगे धन लाव मन मुताविक बना रहेगा और शासन सत्ता बाधिकारियों का सहीयोग जारी रहेगा सरकारी काम का आज पूरे होंगे और साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी मगर दोपहर के बाद मानसिक दवाओ, मा के स्वास्त और घर्ग रिहस्ती के प्रति चिंता का संकेत मिलता है अपने सामान के प्रति सावधानी या प्रेक्षित है, चोरी होने या गाइव होने का अंदेशा बनता है दिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और प्रयास पूरे होंगे ब्रिश राशी के जातिकों के लिए धन संबंधी मामलों के प्रति आफिक लाफ और घर्ग रिहस्ती संबंधी निवेश के विशे में गंभीरता बढ़ेगी कारी वजनाओं को सफल तरीके से लागू करने की मामसिकता बनी रहेगी मगर कुछ मामलों में कारी वजनाओं की रुकावर्ट का संकेद ही मिलता है हलाकि आपका वुर्जा अस्तर हर काम को निप्टाने के लिए सक्षम होगा और आथिक लाफ की स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी चंद्रमा के साथ राहू की यूती आपकी सक्रियता और तत्परता को और बढ़ाने वाला होगा जिससे रचनात्मक प्रयासों में सफलता मिलेगी मगर स्वास संबंधी आवसक साथानी भी बनाए रखे मिथुल राजी वाले जातकों के लिए रचनात्मक सक्रियता में बृद्धी होगी ग्रिहोपयोगी वस्तूओं में निवेश होगा और पारिवारी प्रेरना बनी रहेगी कारियोजनाओं में सहयोग मिलता रहेगा मगर साजेदारी के कामों में रुकावट की संभावना बनती है आथिक लाग मन मुताबिक मिलता रहेगा और नई काजियोजनाओं की शुरुवात संभव है मगर साम के बाद कुछ मामलों में भ्रम की इस्थिती संभावित है और लेम देन में सावधानी रखनी चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दीन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और खुशी महसूस होगी करक राशिके जातकों के लिए अनावसर खर्च और अंचाही आत्राओं में कमी आएगी विभागे कर्मचारियों से सहयोग और कारियोजिनाओं में सफलता मिलेगी ब्यवारिक पक्ष सक्री रहेगा और नई कारियोजिनाओं के प्रस्ताव लागू होंगी आर्थिक लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी और स्वास संबंधी जटिलताओं में कमी आएगी साम तक उर्जा अस्तर में बृत्धी होगी और कुछ नई जिम्मेदारियों को पूरा करना पड़ेगा बिद्ध याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा अढ्यान अध्यापन में अभ्यास जारी रखें सिंग राजी के जात्तिकों के लिए आर्थिक लाव की स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी और ब्यावसौइक योजनाओं में विकास होगा शासन सब्दावा अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और नई कारियोजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी मित्रों रिष्टेदारों से भी लाब संभव है और आज की साहिदारी सफल रहेगी मगर शाम का समय धन खर्ष, मानसिक तनाव, ग्रिहोपयोगी वस्तिवों में बिध्धी और अनावशक यात्राओं का संकेत करता है बिध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी है, शिक्षा प्रद्योगिता में सफलता संभावित है कर्णिया रासि के जातकों के लिए कारिछेतर में विकास और नई कारियोजिनाओं की उपलब्धी का योग बनता है आर्थिक सहयोग बना रहेगा और मित्रों और संबंधियों से सकारात्मक प्रेरणा मिलती रहेगी भाग यवस काम अच्छे होंगे और आत्मिश्वास में विद्धी होगी मगर साम का समय ब्रहमात्म की स्थिति और आय संबंधि संसाधनों में रुकावट का संकेत देता है हलाकि अधिकारियों का सहयोग और उनकी प्रेरणा बनी रहेगी और अपने बुद्धी कोशल से उसका हल निकालने में सफल रहेंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान गएगा और ध्यान अध्यापन में प्रेयास जारी रखें तुला राशी के जातकों के धार्मिक भावना में विद्धी होगी और यात्रा का योग बनता है सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा और रचनात्मक प्रेयास सार्थ तक होंगे नई कार योजनाओं के प्रस्ताव संभावित हैं और आठिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा मगर साम का समय कुछ ही योजनाओं के रुकावट का संकेत देता है और कुछ ही योजनाएं सफलता पूर्वक पूरी होंगी पुराने संबंध पुनरजीवित होंगे और संतान संबंधी सहयोग मिलेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रद्योगिता में सफलता संभावित है ब्रिश्चे कराशिके जातकों के लिए स्वास्त संबंधी सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा राहू की यूती आपके भाग भाव में बनने से कुछ मामले लंबित हो सकते हैं मकर साजेदाली के प्रस्ताव लावगायक सिध्ध होंगे नई कार्योजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा छोटी यात्रा और देव दर्शन के योग बनते हैं संतान संबंधी मामलों में खर्च का संकेत मिलता है और वयवाहिक मामलों में रचनात्मक प्रयास आथक होंगे मिद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा और सिच्छा प्रत्योगता में सफलता संबंधी है धनू राशी के जात्कों के लिए कारे छेत्र की सक्रियता बनी रहेगी और मानसिक संतुष्टी महसूस होगी साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगे और योजनाएं फलिभूत होंगी सरकारी काम काज में लाव मिलेगा और सरक्षडिक कारियों में सफलता संबंधी है परिश्रम की प्रवरित्ती बरकरार रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए शाम का समय नगारात्मक विचारों को जन्म देगा और दक्षता प्रभावित हो सकती है साजेदारी के कामों में यात्रा संबंधी है संतान संबंधी मामलों में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मकर राशी के जातकों को धैर्य और सावधानी रखनी चाहिए राहु चंद्रमा का योग आपके सात्मे भाव में बन रहा है मानसिक दबाव और भ्रमात्मक इस्तिती का संकेत मिलता है ठोस और महत्पून निर्ने सावधानी पुर्वक सोच समझ कर लेना चाहिए हलाकि विभागी अधिकारियों का सहयोग और सानिध्य बना रहेगा और काम करने में मन लगेगा सामाजिक प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी मगर परिवार में तनाव की इस्तिती संभावित है संतान संबंदी मामलों में आत्मिश्वास बढ़ा रहेगा और आर्थिक लावने सहयोग मिलेगा सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कुम्ब राशिके जातकों के लिए प्रबल दिरिच्छा सक्ती बनी रहेगी और कारे छेतर में बिस्तार होगा नई कारियोजनाओं के प्रस्ताव लागू होंगे और आत्मिश्वास में बिद्धे होगी सरकारी काम का आज में साजेदारी सफल रहेगी और आतिक लावमन मुताविक मिलता रहेगा यदि साथ सम्मंदी जटिलताएं चली आ रही है तो ध्यान रखना चाहिए राहू और चंदर्मा की यूती शारिरिक और मानसिक अस्तर को प्रभावित कर सकती है शाम का समय सावधानी रखने वाला होगा भविस की योजदाओं में नीजी निवेस के लिए आज का दिन उचित नहीं है विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा शिक्षा प्रद्योगता में मेहनत करनी पड़ेगी सफलता सम्भावित है मीन दाशिके जातकों को कारे शेत में सावधानी रखनी चाहिए आपकी कारे वर्जा और आपनिश्वास राहू के पांचमे घर में होने की वज़ा से बार बार प्रभावित हो रहा है मगर मंगल की दिष्टी से कुछ हिस्तिरता सम्भावित है दोपार बार चंद्रमा की यूती राहू के साथ होने से कारे शेत के प्रती मन मताविक पहल और सक्रियता में कमी हो सकती है धैर और सहियम से काम लेते हुए रचनापनक प्रयास जारी रखें कारे शेत में विकास होगा आर्थिक शेत में सहयोग जारी है मगर स्वास सम्मन्नी सावधानिया रखनी चाहिए विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी अभ्यास जारी रखें काज के लिए बस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमस्षिवाए